नमस्कार। Motapa कम करने के लिए हम बहुत सारी क्रियाएं करते हैं और उनके पैकेज भी होते हैं। आज जो पैकेज है उसमें मैं आपको कुछ आसन बताऊंगा जो लगभग 20-25 मिनट में हो जाते हैं और एक सामान्य स्थिति में अगर आपका मन भी नहीं कर रहा कि मैं योग क्रियाएं करूं तो ये एक ऐसे ऐसा पैकेज है जिसमें आप शुरुआत करेंगे तो आपकी अपने आप गति बन जाएगी। और ये शुरुआत जो है वो कैसे करनी है, इसमें देखिए हम आगे झुकने, पीछे झुकने और साइड में झुकने वाले और ट्विस्टिंग, ये चारों क्रियाएं जो है वो करेंगे, जिससे हमारे यहाँ से लेके यहाँ तक जितने भी ऑर्गन हैं उनको एक जगह मिलती है, ऑक्सीजन मिलती है और वहाँ की मसल्स जो है वो खींचती है। तो अगर नियमित रूप से इस पैकेज को किया जाए तो आपको एक एनर्जी का लेवल बढ़ेगा और शरीर में जो फैट है वो आगे नहीं बढ़ेगा। अगर आपका खान पान ठीक है तो आपका वो फैट रिड्यूस भी उससे होगा। अब करके देख लीजिए। पहला जो आसन है वो है व्याघ्र क्रिया। इसको मार्जरी मुद्रा भी कहते हैं। वैसे व्याघ्र क्रिया है यानी शेर, चीता, बिल्ली, इस वर्ग के जितने भी प्राणी हैं वो इस क्रिया को करते हैं। श्वास छोड़ते हुए डाउन। अब देखिए श्वास छोड़ते हुए क्या करना है, ठुड्डी को सीने पर लगाना है और कमर के बीच के हिस्से को ऊपर की ओर उठाना है। जितना तान सकते हैं तानिए श्वास, जितना छोड़ सकते हैं छोड़िए। घुटने के ऊपर और हाथों के ऊपर रहना है। स्टे उन लोगों को नहीं करना जिनके हार्ट और बीपी की समस्या है। बाकी और जिनको जैसे हर्निया है, ऐसे ऐसे लोगों को खिंचाव कम करना चाहिए, वो ध्यान रखिए। स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम में भी थोड़ा सा देख के आपको समझ के करना है। बाकी कमर दर्द हल्के में किया जा सकता है। श्वास भरते हुए गर्दन को ऊपर उठाएंगे और कमर को बीच में से नीचे। श्वास छोड़ते हुए ठुड्डी को सीने पर, श्वास भरते हुए गर्दन को ऊपर और रीढ़ की हड्डी को बीच में से नीचे की ओर तानना, नीचे की ओर खींचना है पूरी ताकत के साथ। शुरू शुरू में 3 बार इस क्रिया को करिएगे, फिर उसके बाद में इस क्रिया को धीरे धीरे आप 5 से 10 बार तक ले जा सकते हैं। स्टे करना है कम से कम 10 सेकंड। श्वास भरते हुए अप। ये मैं आपको पहले दिन का जो पैकेज है वो बता रहा हूँ। पहले दिन आपको तीन-तीन बार इन क्रियाओं को करना है, फिर उसके बाद में आप इनकी मात्राएं बढ़ा सकते हैं और वो भी साथ-साथ मैं बताता जाऊंगा कितनी मात्रा बढ़ानी है। तो पहली हमारी हो गई। अब इससे क्या होगा, इससे आपकी एक जागृत अवस्था बनेगी, आपके ऑर्गन्स जो हैं वो जागेंगे, रीढ़ की हड्डी को ब्लड का सर्कुलेशन मिलेगा, तो ये भी एक जागृत अवस्था में आ जाएगी। अब श्वास भरते हुए हाथ ऊपर और श्वास छोड़ते हुए डाउन। ये हमारा हुआ शशकासन, शशांकासन जो भी नाम है, शशांकासन कर लिया हमने। यहाँ पर शरीर एकदम से आराम में आ जाता है। हमारा जो श्वास है वो यहाँ सामान्य रहेगा। श्वास लेते रहें, छोड़ते रहें, लेते रहें, छोड़ते रहें। ये हमारा हुआ शशकासन। और यहाँ से हाथों को और आगे खींचिए जितना तान सकते हैं। देखिए एक आसन है शशांक भुजंगासन। ये आसन बहुत शानदार आसन है कमर के फैट के लिए, कमर के लिए, पाचन शक्ति के लिए, रीढ़ की हड्डी को मजबूत करने के लिए, मस्तक में ब्लड पहुंचाने के लिए। तो वो इस पैकेज में हम साथ डालेंगे। तो ये हमारा सेकंड आसन हो गया शशांक आसन। अब यहीं से शशांक भुजंगासन।
श्वास भरते हुए आगे की ओर खींचना है और ऊपर की ओर देखना है। अब देखिए इसमें जबरदस्ती नहीं करना, ये ध्यान रखिए। श्वास भरते हुए भुजंगासन, श्वास छोड़ते हुए
शशांकासन। अब इसमें हाथ और घुटना हमारा स्थिर रहेगा। घुटने का दर्द किसी को हो तो नीचे गद्दी मोटी दे दें, दर्द नहीं भी हो तो भी दे दीजिए, वरना घुटना दर्द हो सकता है। और कमर को
श्वास भरते हुए भुजंगासन। कमर को आगे ज़्यादा नहीं खींचना शुरू शुरू में, जब आपका अभ्यास हो जाए, कमर मजबूत हो जाए तो आप आगे खींच सकते हैं। श्वास छोड़ते हुए
शशांकासन, श्वास भरते हुए
भुजंगासन। पहला हमारी व्याघ्र क्रिया, दूसरा शशांकासन, तीसरा शशांक भुजंगासन। तीन क्रियाएं हमने
इसमें की है। श्वास छोड़ते हुए डाउन, श्वास भरते हुए
अप। 10 सेकंड का स्टे करेंगे। फिर अभ्यास होने के बाद आधा मिनट, एक मिनट तक भी स्टे कर सकते हैं।
श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स। ये हमारी तीन क्रियाएं हो गई। ये पहले दिन ही मेरे साथ साथ आप करेंगे तो आपको फील होगा कि वाकई में शरीर में एक एनर्जी का लेवल बढ़ा है, एक शरीर में रक्त का संचरण बढ़ा है, और कमर का जो हिस्सा जो भारी बना रहता है, जो गैस से भरा रहता है, जो शरीर में ऐसे लगता है जैसे टाइट हो गया, वो आपको बहुत अच्छा फील होगा। आपको लगेगा कि वाकई में आज मेरी आंतें खींची हैं, ऐसा ऐसा सुकून मिलेगा। चौथी क्रिया जो है वो है योग मुद्रा, कमर के पीछे हाथ। इसके बारे में विस्तार से तो मैं अलग से वीडियो में बताऊंगा। वैसे इस क्रिया को आप ऐसे वज्रासन में बैठकर पीछे हाथों की ऐसे ग्रिप करके कर सकते हैं और श्वास भरेंगे और श्वास छोड़ेंगे, छोड़ते हुए
आगे मस्तक को लगाएंगे, सिर को नीचे जमीन पर टिकाना।
इस क्रिया से मस्तक में यानी दिमाग में रक्त का संचरण बढ़ता है और रीढ़ की हड्डी गोल हो जाती है, तो रीढ़ की हड्डी के आसपास की जितनी भी नसें इससे खींचती हैं, तो स्पाइनल कॉर्ड को मजबूती, मस्तक में ब्लड का सर्कुलेशन यानी दिमाग में खून पहुंचता है और चेहरे पर जो है ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, तो चेहरे का तेज बढ़ता है, इससे चेहरे पर चमक आती है। इस आसन को नियमित रूप से किया जा सकता है। आप करके देखेंगे, ऑटोमेटिक आपको पता चलेगा कि वाकई में इस आसन से कितने लाभ हैं। श्वास सामान्य चलता रहेगा और श्वास भरते हुए
आप जिनके रक्त की कमी रहती है, दिमाग में कमजोरी रहती है, उनको हल्का हल्का सरदर्द भी हो सकता है, तो पहले दिन ज़्यादा नहीं करें जिनको अगर सरदर्द या सिर में भारीपन ज़्यादा लग रहा है। बाकी करते समय थोड़ा सा भारीपन लगेगा, ऊपर उठेंगे तो सही हो जाएगा, ये सामान्य अवस्था की बात है। तो थोड़ा ध्यान रखें, किसी का ना आँखों का ऑपरेशन हुआ हो या मस्तक से संबंधित सरदर्द बहुत ज़्यादा रहता हो, ऐसे लोगों को थोड़ा, अ, डॉक्टर की राय से ही करना चाहिए। श्वास भरते हुए कान की भी समस्या, किसी को कान में मवाद आती हो, ऐसी समस्या हो तो भी डॉक्टर से राय लीजिए। श्वास भरिए और श्वास छोड़ते हुए
डाउन। ये हमारा योग मुद्रा बहुत अच्छा आसन है, बहुत अच्छी मुद्रा है, ये लाभ देती है।
श्वास भरते हुए अप। अब हम बैठेंगे सुखासन, पद्मासन, अर्ध पद्मासन, किसी भी आसन में। वैसे सुखासन में पूरा संसार जो है आसानी से बैठ सकता है, तो हम उसी को ही कार्य करेंगे। तो सुखासन में बैठ गए। अब यहाँ से हमने देखिए आगे और पीछे झुकने वाले, यानी आगे और पीछे की सारी नसें खींची है इससे। अब हमें साइड की, यानी ये पोज जो है, ये पोस्चर, यानी ये हिस्सा जो है, इसको खींचना और यहाँ के फैट को कम करना है। हम बैठे-बैठे ही पूरे शरीर के कमर के चारों तरफ के घेरे को ठीक करने का अभ्यास कर रहे हैं। हाथ को साइड में रखेंगे, ऐसे रख लीजिए। पहले दिन हो सकता है आपकी कोहनी नीचे नहीं टिके, तो यहाँ यह हाथ तो टिक सकता है, ये टिका लीजिए। श्वास भरते हुए हाथ को ऊपर उठाएंगे और श्वास छोड़ते हुए डाउन। कोहनी को जमीन पे लगाने की कोशिश करना। ये जो घुटना है ये उठेगा नहीं, वरना क्या होगा, इसके साथ साथ ऐसे उठ जाएगा। ये उठाना नहीं है, इसको यहाँ स्थिर रखना है। हाथ को ऊपर पूरी ताकत के साथ नीचे लेकर जाना, श्वास छोड़ते हुए जाना है। यहाँ पर हल्का हल्का श्वास ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं। अगर आपका हाथ यहाँ स्थिर नहीं हो रहा है तो नीचे वाले हाथ से ऊपर वाले हाथ की ग्रिप बना लीजिए और नीचे की ओर खींचिए ऐसे।
हल्का हल्का श्वास ले सकते हैं अगर ज़्यादा देर रुके, और अगर 10 सेकंड ही रुक रहे तो स्टे करिए, श्वास को रोकिए और श्वास भरते हुए
आप अब दूसरी तरफ श्वास भरिए यहाँ पर और श्वास
छोड़िए। हाथों को वही खींचना है तो ऐसे ग्रिप बना के खींच सकते हैं, अगर आप अपनी स्थिति से ही ऐसे रह सकते हैं तो ऐसे रह जाइए। सामान्य स्थिति, सामान्य श्वास। पूरा साइड का फैट जो है खींच कर निकाल देता है, ये पूरा पिघला देता है। श्वास भरते हुए
आप एक लंबा श्वास, पुनः श्वास भरा, छोड़ा,
श्वास भरा,
छोड़ते हुए
डाउन। अब यहाँ पर श्वास लेते रहें, छोड़ते रहें। यह हमारी पहले दिन दो बार क्रिया करेंगे, इसको ज़्यादा नहीं करना पहले दिन, वरना यहाँ दर्द आ जाता है, क्योंकि ये मसल थोड़ी नाजुक होती है, ये अगले दिन दर्द करती है। और अगर बाई चांस दर्द कर भी जाए तो कोई बात नहीं, आप इन योग क्रियाओं को रोकिएगा नहीं। अगर रोकेंगे तो ये दर्द पाँच दिन चलेगा, अगर नहीं रोकेंगे लगातार करते रहेंगे तो ये दर्द दो तीन दिन रहेगा, ये धीरे धीरे फिर ठीक हो जाएगा। अब साइड का खींच लिया तो अब क्या करना है, बड़ी आंत को खींचना है, ट्विस्ट करना है। ट्विस्टिंग बहुत शानदार है। ट्विस्टिंग करने से लीवर और पेंक्रियाज, इन पर बहुत अच्छा इफेक्ट आता है, यानी शुगर के पेशेंट्स के लिए बढ़िया रहेगा। तो ये बहुत अच्छा पैकेज है और शानदार फुल पैकेज है ये, मान लीजिए आप कम समय में ज़्यादा लाभ। श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर जाना है, दाहिने बाएं हाथ से दाहिने पैर का घुटना पकड़ना और पीछे की ओर देखना, पीछे वाला हाथ कमर के पीछे रहेगा, यानी दाहिना हाथ। श्वास भरते हुए आप, श्वास छोड़ते हुए बाईं साइड, भरते हुए सामने, छोड़ते हुए दाईं साइड। पांच से दस सेकंड रुकने का अभ्यास करें। भरते हुए सामने, छोड़ते हुए बाईं साइड, सामने। अन्य क्रियाएं तीन तीन बार की है और जो साइड में झुकने और साइड में जाने वाली क्रियाएं दो दो बार, क्योंकि पहला दिन होता है उसमें खिंचाव आता है। उसके बाद आप तीन चार दिन के बाद में तीन तीन बार करिए। पाँच दिन के बाद अगर आपका अभ्यास बढ़ जाए तो पाँच से दस बार तक भी कर सकते हैं। इन क्रियाओं को जैसे जैसे आप बढ़ाते जाएंगे, पंद्रह दिन बीस दिन के बाद आपकी ये क्रियाएं जैसे दस दस से पंद्रह बार बीस बार तक भी हो जाए, शशांक भुजंगासन तो पचास पचास बार हो जाता है। ये अगर आपकी क्रियाएं बढ़ती जाएं और आपकी होती जाएं तो आपको इसका सुकून, इसका बहुत मानसिक शांति और शरीर के अंदर बहुत अच्छा खिंचाव, यानी जिनका यहाँ भारीपन सा रहता है पेट के अंदर, उनको बहुत अच्छी शांति मिलेगी। पेट का
कब्ज जो है वो भी टूटने में इसमें सहायता मिलेगी। आपको लगेगा कि वाकई में मैंने कुछ किया है। और इसके बाद में फिर pranayama का पैकेज, उसमें आप भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम और भ्रामरी, आप उद्गीत, ये जो pranayama है इनका एक पैकेज आप इसके बाद में लीजिएगा, जिससे हमारा पूरे शरीर की एक शुद्धि जो है वो इससे बन जाती है। तो ये एक छोटी सी क्रिया का पैकेज मैंने आपको बताया, आपको लाभ मिले ऐसी अपेक्षा करता हूँ। मैं Dr.ManojYogacharya, Trinetra TV के लिए त्रिनेत्र योग धाम से नमस्कार।